history of Indian railways भारतीय railway दुनिया का एक ऐसा नेटवर्क है, जिसमें करीब 15 लाख लोग काम करते हैं, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा रोज़गार देता है। देश में करीब छियासठ हज़ार किलोमीटर तक railway नेटवर्क का जाल बिछा हुआ है। यह दुनिया के तीन सबसे बड़े railway नेटवर्क में से एक है। माल ढुलाई के लिए भारतीय रेल देश में सबसे बड़ा परिवहन साधन है। देश में कोयले की ढुलाई सबसे ज़्यादा 90 प्रतिशत railway के ज़रिए ही की जाती है। इतने बड़े रूट पर इक्कीस हज़ार से ज़्यादा पैसेंजर और गुड्स ट्रेनें रोज दौड़ती हैं। वहीं अगर पैसेंजर की बात करें तो कोरोना से पहले railway प्रतिदिन करीब दो दशमलव पाँच शून्य करोड़ लोग सफ़र करते थे। अब भारतीय रेल देश के कोने कोने तक पहुँच गई है। भारत की पहली ट्रेन। बता दें कि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को पहली ट्रेन चलाई गई थी और यह ट्रेन छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से ठाणे के बीच चलाई गई थी। यह 35 किलोमीटर की दूरी तक चलाई गई। जिस वक्त यह ट्रेन पटरी पर दौड़ी उस वक्त समय हो रहा था दोपहर के तीन बजकर पैंतीस मिनट। वहीं चार बजकर पैंतालीस मिनट पर ठाणे पहुँची। पहली ट्रेन 20 बोगी की थी। इस ट्रेन को तीन इंजनों की मदद से चलाया गया था। इसमें 400 यात्रियों ने सफ़र किया था। बता दें कि साल 1845 में कलकत्ता में Great Indian Peninsula Rail Company की स्थापना हुई। 1850 में इस कंपनी ने मुंबई से ठाणे तक रेल लाइन बिछाने का काम शुरू किया था। भारत में सन 1856 में भाप के इंजन बनना शुरू हुए। इसके बाद धीरे धीरे रेल की पटरियाँ बिछाई गईं। पहले नैरोगेज पर रेल चली, उसके बाद मीटर गेज और ब्रॉडगेज लाइन बिछाई गई। एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को देश की पहली superfast train broad gauge line पर दिल्ली से हावड़ा के बीच चलाई गई। जाने सुपरफास्ट ट्रेन के बारे में। जॉर्ज स्टीफेंसन ने 1814 में भाप का इंजन बनाया, जो शक्तिशाली तो था ही, साथ ही अपने से भारी वस्तुओं को खींचने में भी सक्षम था। 27 सितंबर 1825 को भाप इंजन की सहायता से 38 रेल डिब्बों को खींचा गया, जिनमें 600 यात्री सवार थे। इस पहली रेलगाड़ी ने लंदन के डार्लिंगटन से स्टॉकटोन तक का सैंतीस मील का सफ़र 14 मील प्रति घंटे की रफ्तार से तय किया। इस घटना के बाद अनेक देश रेल के इंजन और डिब्बे बनाने में जुट गए। एक मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को देश की पहली superfast train broad gauge line पर दिल्ली से हावड़ा के बीच चलाई गई। भाप से चलने वाली ट्रेन। भाप से चलती हुई railway अब आधुनिकता के सर्वोच्च स्थान पर पहुँच चुकी है और अब यह कोयला, बिजली को बहुत पीछे छोड़ बिना ड्राइवर के सफर पर निकलने को तैयार है। ट्रेन ने इस बीच कई रूप बदले हैं। मेट्रो और टी अठारह इसका आधुनिकतम रूप है। टी अठारह ट्रेन लंबी दूरी की बिना इंजन की ट्रेन है जो पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड है। railway की आधुनिकता के बाद अब रेलवे स्टेशन और स्टेशन परिसर के आधुनिक होने का समय आ चुका है। सांसद की एक रिपोर्ट के अनुसार भारतीय ट्रेनें रोजाना करीब सैंतीस हजार छह सौ नवासी ऐसे जर्जर पुलों से होकर गुजरती हैं, जिनकी आयु सौ साल से भी अधिक है। वहीं भारत में कुल रेल पुलों की संख्या एक लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ तेईस है, यानी कि हर तीसरा पुल सौ साल से भी ज्यादा पुराना है। पूरे देश में सात हजार तीन सौ उनचास रेलवे स्टेशन है। देश भर में तिरपन फीसदी ट्रेन रूट पर विद्युतीकरण का काम पूरा हो चुका है।
देश की सबसे धीमी रफ्तार वाली ट्रेन 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। पहाड़ों से होकर गुजरने वाली यह ट्रेन मेट्टुपलायम ऊटी नीलगिरी पैसेंजर। इसकी गति इतनी धीमी है कि लोग चलती ट्रेन से आसानी से उतर और चढ़ सकते हैं।